आज एक बड़ी बैठक है, जिस इस बड़ी बैठक में केंद्रीय कृषि मंत्री होंगे, इसमें पीयूष गोयल भी मौजूद रहेंगे। ये दोनों इससे पहले की जो दो बार की बैठक हुई है उसमें भी रहे और किसान संगठन में भी बताया जा रहा है वहां से भी दस प्रतिनिधि इस बैठक का हिस्सा बनेंगे। लेकिन क्या आज की बैठक से कोई हल निकल पाएगा, ये बड़ा सवाल बना हुआ है, क्योंकि इससे पहले की जो बैठकें हुई वो बेनतीजे एक तरीके से साबित हुई और किसानों की जो मांगे थी उस पर सरकार ने कहा कि वो सब मांग पाना संभव नहीं है। इस बीच में आपको बता दें कि पंद्रह तारीख को बैठक हुई थी और ये उसके बाद सोलह तारीख को बैठक, अब सोलह तारीख को यानी कि कल भारत बंद का आह्वान किया गया, क्या वो वापस लिया जाएगा, क्या किसानों को इस बारे में मनाया जाएगा? इस बीच में मुजफ्फरनगर में एक पंचायत का आह्वान किया गया है, वो सत्रह फरवरी को यानी कि परसों उसका ऐलान किया गया कि वहां पर महापंचायत होगी। तो बड़ी खबर इस वक्त आपको दे दें, आज किसानों के साथ बातचीत है, तीन घंटे के बाद किसान आंदोलन की एक बहुत बड़ी बैठक है। रेल रोको अभियान उनका लगातार जारी, जहां ट्रैक्स पर बैठे हुए नजर आ रहे हैं किसान। दूसरी तरफ टोल फ्री कर दिए गए। तो Chandigarh में किसान और सरकार की एक साझा बैठक है, लेकिन इस बैठक में एमएसपी को लेकर क्या कोई बात बन पाए, क्योंकि जहां पेच फंसा हुआ है वो है एमएसपी का मैटर। एमएसपी के मसले पर, न्यूनतम समर्थन मूल्य के मैटर पर क्या बात बन पाएगी, जो सबसे बड़ा मसला है। तीन घंटे के बाद ये बड़ी बैठक।
हमारा किसान दिल्ली की तरफ मार्च कर रहा है। हाँ, उनके बहुत सी समस्या है, चाहे मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो, चाहे और कुछ हो। तब हमारे मोदी जी, प्रधानमंत्री जी, हाँ, गारंटी फेम प्रधानमंत्री जी विदेश में घूम रहे हैं, हम मंदिरों का उद्घाटन कर रहे हैं, लेकिन जिनकी वजह से मंदिर बन रहा है, ये देश जो मंदिर है जो बन रहा है, वो किसान सड़क पर उतरा है और उनके ऊपर अश्रुधूर, टीयर गैस, लाठियां, हाँ, उनके रास्ते में किले ठोक दिए गए हैं। ये उनकी गारंटी है।
मोदी बैशिंग की जो सनक है वो भारत बैशिंग की साजिश बनती जा रही है। मैं अपने जो हमारे अन्नदाता हैं उनको मैं अपराधी नहीं मानता, उनको मैं कोई आतंकवादी नहीं मानता, लेकिन ये बात सही है कि जो हमारे अन्न, कुछ अन्नदाताओं के आत्मविश्वास को बंधक बनाने की षड्यंत्र साजिशों में जो लोग लगे हैं उन्हें भी उनसे होशियार रहना चाहिए। और वो लोग जो है वो आज कोई नई बात तो है नहीं, जिस तरह का माहौल बनाने की कोशिश वो लगातार करते रहे हैं और समय देखते हैं कि किस समय पे जो है वो हमें गड़बड़ झाला करना है। और इन घोचू लोगों को ये नहीं पता है कि देश जो है वो क्या सोच रहा है, देश में जो एक कॉन्फिडेंस का माहौल है उसको आप जो है वो कमजोर नहीं कर सकते।
ये तीन साल से बातचीत हो रही है, तीन साल से क्या कर रहे हैं सरकार, तीन साल से बात हो रही है। ये जानते थे कि एमएसपी को कानूनी दर्जा ये बड़ा डिमांड है और कई डिमांड है और कई मांगे हैं किसान संगठनों की ओर से जो आया है, उसका तो बात कर्जा माफी चौदह लाख करोड़ कॉर्पोरेट राइट ऑफ हुआ है। चंदापतियों का जो पूंजीपति हैं, जो चंदादाता हैं, उनका तो सब माफ हो गया है। You know ये पूछ रहे हैं कर्जा माफ का क्या होगा। आपको याद होगा 2008 में बहत्तर हजार करोड़ रुपया कर्जा माफी परियोजना चिदम्बरम साहब ने घोषणा की थी।
और किसान संगठन मांग कर रहे हैं कि एक बार फिर से ऐसा एक वन टाइम कर्जा माफी की घोषणा होनी चाहिए, उस पर तो सरकार चुप है।
राहुल गांधी और कांग्रेस का ये पाखंड है, झूठ है और फरेबी है और दोगलापन है। मैंने 2010 में ये सवाल पूछा था राज्यसभा में और ऐसे मैंने 10 साल सवाल पूछे हैं यही मुद्दे पर कि एमएसपी स्वामीनाथन कमीशन का आप रेम्यूनरेटिव प्राइसेस देंगे कि नहीं, उस फॉर्मूला के आधार पे। आज अभी बोल रहे हैं कि गारंटी देंगे, अरे आपका 10 साल राज्य था वो क्यों नहीं दिया?